नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, क्यों किसी किसी के हाथ एसी में भी हो जाते हैं पसीने पसीने? जी हाँ दोस्तों, एसी का टेम्परेचर काफ़ी कम था, मानो ऑफिस शिमला बना हुआ था। ऐसे में हमारे सहकर्मी ठिठुर रहे थे दोस्तों, लेकिन उसी में से हमारे एक दोस्त हैं अमित भैया, जिनका हाथ पसीने पसीने हो रहा था। एक समय तो ऐसा आया कि उन्हें काफ़ी घुटन सी महसूस होने लगी और काफ़ी गर्मी होने लगी। अमित भैया की तरह ये स्थिति आप में भी हो सकती है दोस्तों, लोगों के साथ होती ही रहती है ऐसी घटनाएँ। तो ऐसे लो टेम्परेचर में बैठे हैं और आपके साथ वाले ठंड से ठिठुर रहे हैं, लेकिन आपके हाथ में खूब पसीना होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि आप बहुत हॉट हैं। मजाक मजाक में कई लोग ऐसा बोल देते हैं दोस्तों, जो आपको सबके सामने कूल भी बनाता है। लेकिन ये कूल बातों को बातों तक ही रहने दें और इन्हें बोलने की तरह नज़रअंदाज ना करें, क्योंकि हाथों से पसीना आना कुछ गंभीर बीमारियों के लक्षणों की तरफ इशारा करती हैं, जिन्हें आप ऐसे ही मजाक मजाक में नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। इन बातों पर गौर करें। अगर आपके हाथों से भी पसीना आता है तो ऐसी स्थिति में कुछ बातों को जान लेना ज़रूरी होता है दोस्तों। शुगर की कमी, हाथों में पसीना आना लो शुगर के भी संकेत होते हैं। अगर कड़ाके की ठंड में भी आपके हाथों से पसीना आता है तो समझ लीजिए कि आपके खून में शुगर की कमी है। खाली पेट में किसी सामान्य इंसान का नॉर्मल शुगर लेवल वन डेसीलीटर खून में लगभग सत्तर से सौ मिलीग्राम होना चाहिए। अगर आपके हाथों में पसीना आ रहा है तो कुछ मीठा खा लें या चॉकलेट्स खाएं। शुगर लेवल सामान्य होने पर हाथों से पसीना आना बंद हो जाएगा। इसकी एक वजह थायराइड भी है दोस्तों। थायराइड की वजह से भी हाथों में पसीना आता है। हमारे शरीर में जो थायराइड ग्लैंड है उससे एक हार्मोन स्रावित होता है, वो ये सुनिश्चित करता है कि हमारे शरीर में जो एनर्जी स्टोर है उसका इस्तेमाल किस तरह से किया जाए। तो अगर आपको एसी में भी, सर्दियों में भी या कड़ाके की ठंड में भी पसीना आने की समस्या है तो समझ जाएं कि आपका थायराइड ओवर एक्टिव है या फिर ये हाइपरथायराइडिज्म की समस्या का भी संकेत हो सकता है। तनाव भी होती है वजह। जी हाँ दोस्तों, कई बार काम के तनाव की वजह से भी हाथों में पसीना आ जाता है। जब तनाव बहुत ज़्यादा होता है तो सर्दी हो या गर्मी, पसीना आना सामान्य बात है। ऐसा कई बार डर की स्थिति पैदा होने के दौरान भी होता है दोस्तों।
मोनोपाज का भी संकेत, अगर कोई महिला ठंड में पसीना पसीना हो रही है तो ये मोनोपाज का संकेत हो सकता है। ऐसा पचासी प्रतिशत केस में होता है। जब महिलाओं के मोनोपाज के दिन निकट होते हैं तो महिलाओं में हार्मोन का स्राव अधिक होने लगता है और महिलाओं की बॉडी गर्म हो जाती है, जिसके कारण महिलाओं को अधिक पसीना आता है। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, आज हम अधिक पसीने आने यानी कि सर्दियों में भी पसीने आने की वजहों को ढूंढते हुए जानकारियाँ लाए थे। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों कुछ और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।